चाचा पशुपती पारस दावा ठोकते रह गए और भतीजे चुराग पासवान ने बाजी मार ली बिहार में एंडिये में सीट का वटवारा हो गया है सीट शेरिंग में चुराग पासवान की पार्टी लजेपी राम दलास को 5 सीटे दी गई है जबकि पशुपती पारस को गडबंधन में कोई तवज्जों नहीं मिली उनकी पार्टी राष्टिये लोक जन शक्ति पार्टी को एक भी सीट नहीं दी गई है बीजपी एक बार फिर राज में पड़े भाई की भूमिका नभाएगी और 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी वहीं नितीश कुमार की जेडियों के खाते में 16 सीटे आई है जीतन राम मांजी की पार्टी हम को एक और उपेंद कुश्वाहा की पार्टी राष्टिये लोग जनता दल को भी एक सीट मिली है चराग पास्वान को इस बार जो पांच लोग सभा सीटे मिली हैं उसमें वैशाली, हाज़ेपुर, समस्तिपुर, खागडिया और जमुई शामिल है ये सभी सीटे लगपी के पास हैं जिनके मुख्या पशुपती पारस हैं ये तो रही सीट शेरिंग की बात लेकिन सबसे हैरानी की बात ये है कि NDA की सहियोगी LGP प्रमुख पशुपती पारस को एक भी सीट नहीं मिली है जबकि इस समय वो मोदी सरकार के खाद और प्रसंसकरण मंतरी हैं अब सवाल उड़ता है कि आखिर कहां चूप गए पशुपती पारस चुराग पासवान कैसे चाचा पर भारी पड़ गए और सबसे एहम बात चुराग की चाह में बीजेपी ने पशुपती पारस को क्यूं कर दिया खाली हाथ 2021 में लोकसभा जनशक्ती पार्टी में तूट हुई थी फिर पशुपती पारस को एंडिये का साथ मिला और चुराग पासवान एक डम हाशे पर जले गए थे चुराग पासवान ने खुद को मोधी का हनुमान तक बताया लेकिन चाचा पशुपती पारस के आगे उनकी एक नहीं चली ऐसे में सवाल उठता है कि तीन साल में क्या हुआ जो चुराग पासवान बीजेपी के लिए इतने जरूरी हो गए इन सारी बातों को समझने के लिए कहानी को तोड़ा सा पीछे से शिरू करना पड़ेगा दरसल राम बिलास पासवान के निधन के बाद चाचा पशुपति पारस और चार अनिस सांसदों ने मिलकर ऐसा दावा किया कि चुराग पासवान के साथ पार्टी की कमान निकल गई खेल करने वाले सांसद में पशुपति के अलावा चौदरी महबूब अली कैसर, वीना देवी, चंदन सिंग, प्रिंस राज जो की चुराग के चचेरे भाई हैं वो भी शामल थे पार्टी में टूट के बाद चुराग पासवान अपनी पार्टी में अकेले सांसद रहे गए, लंबी समय तक ये माना जाता रहा कि पशुपति पारस का गोट बेहत मस्बूत है और NDA में सबसे अच्छी हिस्सेदारी मिलती रहेगी इसके बाद पिछले पात साल चुराग पासवान के लिए बेहत कठिन रहे, 2020 विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उनके पिता रामविलास पासवान का निधन हो गया था, इस बीच NDA में नितीश की पार्टी जेडियू के विरोध के चलते LGP को विधानसभा चुनाव में उचित सीटें नहीं मिली, जिसके बाद चुराग पासवान ने बगावत कर अकेले चनाव लड़ने का एलान कर दिया था, जेडियू के प्रत्याशी के खिलाफ पूरे राज में उन्होंने अपने उम्मीदवार उतार दिये और नितीश पर लगातार हमलावर रहे, जिसका नुकसान जेडियू को उठाना पड़ा, इस दोरान भी चुराग पासवान ने बीजेपी के खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारा था, पार्टी में टूट के बाद चुराग पासवान को रामवलास पासवान का दिल्ली स्थित सरकारी बंगला भी खरली करना पड़ा था, पासवान काफी धावख हो गए थे, लेकिन उन्होंने उस दोर में भी पीम मोदी और बीजेपी के खिलाफ कोई बयान नहीं दिया था, और चुराग पासवान हमेशा से खुद को पीम मोदी का हनुमान बताते रहे, और आखिरकार चुराग पासवान की सक्रियता और कियासत में माना जाता रहा है कि रामवलास पासवान वोट ट्रांसफर करवाने के मामले में सबसे माहर नीता हैं लंबे समय तक कहा जाता रहा है कि रामवलास पासवान जिधर जाते हैं जीत उस गड़बंधन की हो जाती है चिराग की सभाव में उमड रही भीड के बाद हाल के दिनों में चर्चा थी कि उन्हें महागडबंधन में बड़या ओफर दिया जा रहा है लजेपी और लालू की पार्टी आरजेडी के रिष्टे हमेशा से अच्छे रहे हैं ऐसे में बीजेपी के अंदर इस बार भी तरजीह दी गई तो शायद चुराग पासवान एंडिय कि इस दोरान उनकी सभाव में युवाओं की भारी भीड उम्री चुराग ने विधानसभा चुनाव में करीब 130 प्रत्याशी उतार कर अपने पार्टी को एक संगठन में खड़ा कर लिया था चुराग पासवान ने पार्टी में तूट के बाद भी पीम मोधी के समर्थक म पत दाताओं के बीच अपनी पकड़ बनाई रखी बिहार फर्स बिहारी फर्स जैसे मुध्य पर वो लगातार मुखर रहे नितीज सरकार पर हमदा करने से वो पीछे नहीं हटे बिहार बीज़पी निताओं के साथ उनके रिष्टे बिहद अच्छे रहे बिहार में बीज शाह के दोरे में लगातार साथ बनाई हुए हैं बिहार की राजनीती में माना जाता है कि एलजेपी के पास पात से 6 फीस दी वोट हैं ऐसे में बिहार की सत्ता तक पहुंचने के लिए चराग पास वान बीजेपी के लिए एक मजबूत आधार हो सकते हैं दूसरी तरफ पर टीश ने एंगे से नाता तौड लालू के साथ चले गए थे फिर भी पशुपति पारस एंगे में बने रहे थे लेकिन जीडियू से उनकी नस्दी की बीजेपी के तुलना में जादा रही थी ऐसे में पशुपति पारस के साथ बीजेपी और संग के निताओं के रिष्ट बहुत अच्छे नहीं रहे शायद इन्हीं वजों से दोहजार चौबिस के चुनावी रण की शुरू आती दिनों में ही चराग ने अपने चाचा पशुपति पारस को पिछार दिया है NBT Online की रपोर्ट